Hello friends, welcome to my YouTube channel AIS EDUCATIONS. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसे कि आप सभी को पता है, ignou के जुलाई 2023 एकेडमिक सेशन के एडमिशन अभी तक ओपन नहीं हुए थे और ना ही अभी तक ओपन हुए। लेकिन सवाल ये है, एक बड़ा नोटिफिकेशन जुलाई 2023 सेशन के एडमिशन को लेकर ignou के द्वारा ऑफिशियली जारी किया गया है। तो अभी इससे अनुमान है कि बहुत जल्दी ही अगले वन वीक के अंदर आपके जुलाई 2023 एडमिशन सेशन के एडमिशन ओपन हो जाएंगे, क्योंकि आप देख सकते हैं ignou ने notification number 53 dated 4 May 2023 issue किया है और इस नोटिफिकेशन में लिखा है जुलाई 2023 एडमिशन सेशन के लिए एस सी एस टी कैटेगरीज के स्टूडेंट्स के लिए फीस एग्जेम्पशन जो प्रोविजन है उसको एक्सटेंड किया गया है और बीए जनरल, बीएससी जनरल और बीकॉम जनरल जो भी कोर्स तीन कोर्सेज हैं इनमें जुलाई 2023 एडमिशन सेशन में एस सी एस टी के स्टूडेंट्स एडमिशन लेंगे। अगर उनकी एनुअल इनकम उनकी फैमिली की इनकम को मिलाकर के ढाई लाख रुपए से कम है फाइनेंशियल ईयर में तो वो अपना फ्री में एडमिशन ले सकते हैं। उनको ओनली थ्री हंड्रेड रुपीज़ आपकी registration charges and two hundred rupees आपका डेवलपमेंट फीस है वही चार्ज की जाएगी। तो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, तो चार मई को नोटिस आया है और अभी अगला नोटिफिकेशन आपका एडमिशन का डायरेक्ट एडमिशन ओपन होने की संभावना है। लगभग पंद्रह मई से पहले पहले आप लोगों के एडमिशन ओपन हो जाएंगे, ऐसी पूरी उम्मीद है, क्योंकि लास्ट टाइम भी ऐसा हुआ था कि पहले नोटिफिकेशन फीस एग्जाम्पशन का आया था, उसके वन वीक के बाद आपके एडमिशन स्टार्ट हो गए थे। तो अभी आपका सेम सिचुएशन है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। जल्दी ही जुलाई 2023 एडमिशन सेशन के सभी कोर्सेज के एडमिशन ignou के जारी होने की संभावना है। जैसे ही एडमिशन ओपन होंगे वीडियो फिर से अपडेट करेंगे कंप्लीट स्टेप्स के साथ। तो जो भी हमारा चैनल AIS EDUCATIONS पहली बार देख रहे हैं जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें।